आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूं DIY डेकोरेटिव आइटम तो यह आप एकदम सस्ता है और यह आपको 20-30 रुपीज में ही बन जाएगा तो सबसे पहले आपको चाहिए यह ट्री ब्रांचेस आप इस से इसका भी ले सकते हैं और इससे बड़ा या छोटा भी ले सकते हैं और उसके बाद आपको चाहिए वाइट कलर या कोई भी कलर का वाटर कलर या फैबरे कलर और जो वूल होता है वो चाहिए तो पॉम पॉम ब झाल झाल अच्छे से इसको श्रूब लगा कर ले और इसको थोड़ी देश सूखने के लिए और उसके बाद आप तब तक जो है वो फ्लावर के लिए वुल का पॉमपम बना ले तो ये देखिए पॉमपम इस तरह से बनता है तो मैंने इसमें आपको पॉमपम बनाना भी दिखाया है झाल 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 इस तरह से आपको जितने भी पॉपण चाहिए वो आप बना सकते हैं तो मैंने ये कुछ पहले से बना के रखा था और उसके बाद आपको इसमें इसको ये जो थोड़ा सा त्रेड रहता है उसको इसमें बांग देना है ट्री ब्रांचेज में और उसके बाद देखे इसको दो तीन बार अच्छे से बांग दीजिए और इसमें बांग दीजिए और यह देखे यह एकदम फ्लावर की तरह लग रहा है और यह आप इसको और डेकॉरेटिव करने के लिए यह मेरे पास यह पुराना कोई काड़ पड़ा था इसमें ऐसे फ्लावर बना हुआ है तो वह मैं काट रही हूं और इसको स्टिक कर दूंगी देखिए यह रेडी हो चुका है और इस तरह से मैंने यह बॉटल का वास बनाया हुआ है पहले तो आप किसी भी रेडी मेट वास में भी रख सकते हैं या आप वास बॉटल का भी बना के उसमें यह डेकोरेटिव आइटेम रख सकते हैं और यह देखे कितना खुबसूरत लग रहा है बहुत सुन्दर लग रहा है और आप कहीं पे भी इसे टेबल पर या कॉर्नर पर अच्छे से रख सकते हैं कैसा लगा आप लोगों को प्लीज मुझे कामेंट करके बताएगा और लाइक शेर और सब्सक्राइब